दोस्तों, मैंने पिछले वीडियो में the enormous turnip को एक्सप्लेन किया था। आज हम लोग इसका क्वेश्चन आंसर करेंगे। Reading is fun. Question number one, what did the old man plant? बूढ़े आदमी ने क्या बोया था? The old man planted some turnip seed. बूढ़े आदमी ने कुछ शलजम के बीज बोए थे। Why was it difficult for the old man to pull up the turnip? शलजम को बाहर निकालना बूढ़े आदमी के लिए कठिन क्यों था? It was difficult for the old man to pull up the turnip because it was enormous. बूढ़े आदमी के लिए यह कठिन इसलिए था क्योंकि वो शलजम बहुत बड़ा था। Question number three, who helped him to pull up the enormous turnip? विशालकाय शलजम को बाहर निकालने में उसका किसने मदद किया? The old woman and the boy and the girl helped him to pull up the enormous turnip. बूढ़ी औरत, लड़का, लड़की ने उस विशालकाय शलजम को बाहर निकालने में मदद किया। Who ate the enormous turnip? किसने उस विशालकाय शलजम को खा, खाया? The old man, the old woman, the boy and the girl ate the enormous turnip. बूढ़ा आदमी, बूढ़ी औरत, लड़का और लड़की ने उस विशालकाय शलजम को खाया। Now talk time. Name and draw four vegetables that have to be pulled out from the earth. चार सब्जियों के नाम लिखो और उनका चित्र बनाओ जिन्हें जमीन से खींच कर निकाला जाता है। Now name them in your own language. अब अपने भाषा में उनके नाम लिखें। दोस्तों, मैंने यहाँ पर चार सब्जियों के चित्र बनाए हैं। कैरेट, कैरेट में कैरेट को मैं अपने भाषा में गाजर कहती हूँ। रेडिश, रेडिश को मैं अपने भाषा में मूली कहती हूँ। बीट, बीट को मैं अपने भाषा में चुकंदर कहती हूँ। गार्लिक, गार्लिक को मैं अपने भाषा में लहसुन कहती हूँ। Let's go shopping. चलो अब हम लोग शॉपिंग कर चलते हैं। How many vegetable can you find in this maze? कितने सब्जियों के नाम तुम इस भूलभुलैया में खोज सकते हो? Draw a circle around each word.
प्रत्येक शब्द के चारों तरफ गोला लगाओ। One has been done for you. एक तुम्हारे लिए दिया गया है, जैसे पोटैटो दिया गया है। अब इसमें खोजना है, तो मैंने यहाँ पे फर्स्ट है turnip, second beans, third peas, fourth carrot, fifth tomato. A game of opposite. The entire class can be divided into two group where one group say one word and the second group say the opposite word. पूरे क्लास को दो भागों में बांट दिया गया है, जो जो जिसमें वन ग्रुप बोलेगा एक वर्ड और दूसरा ग्रुप उसका उल्टा बोलेगा। Group one, group two. Group one के बच्चों ने बोला पुल, तो ग्रुप बी के बच्चों ने बोला पुश। उसी तरह ब्लैक का वाइट, ट्रू का फॉल्स, राइट का wrong. This is how the game goes on. इसी तरह खेल आगे बढ़ता है। Some word are suggested here. कुछ शब्द यहाँ पर दिए गए हैं। You may pick up some more word from the lesson. तुम और भी शब्द इस लेसन से चुन सकते हो। जैसे यहाँ फार दिया हुआ है, फार का उल्टा होगा नियर, गुड का बैड, डार्क का लाइट, अप का डाउन, ओल्ड का new. Team time. Activity, grow a plant. एक प्लांट लगाओ। थिंग रिक्वायर्ड, चीजों की जरूरत पड़ेगी। A glass, blotting paper, some sand, some seeds of beans और राजमा। एक ग्लास की जरूरत पड़ेगी, एक ब्लॉटिंग पेपर चाहिए, कुछ बालू चाहिए और कुछ बीज चाहिए बी बीन्स और राजमा के। मेथड, अब इसे कैसे ग्रो करना है। Lying the blotting paper inside the glass. Blotting paper को ग्लास के अंदर डाल देना है, सीधा डालना है। Place the sand in the glass. बालू को ग्लास में डाल देना है। वेट the sand और फिर सैंड को भिगा देना है। Place a few seed between the blotting paper and the glass. बीज को ग्लास और ब्लॉटिंग पेपर के बीच में डाल देना है। See that the seeds are separate from each other. और यह ध्यान में रखना है कि ग्लास और ब्लॉटिंग पेपर के बीच में जो हमने सीड डाला है वो एक दूसरे से अलग होना चाहिए। See how the root and shoots Of the seeds grow. और देखिए कि उसका जो बीज डाला था हमने, उसका जड़ और उसका तना कैसे निकल रहा है। मेक अ फ्रेंडशिप सलाद। अब हम लोग सलाद से दोस्ती करेंगे। थिंग रिक्वायर्ड, चीज़ों की ज़रूरत होगी। कैरेट्स टू, दो गाजर चाहिए। टमाटोज टू, दो टमाटर चाहिए। पीस टू, स्पून फुल, दो चम्मच मटर चाहिए। लेमन वन, एक लेमन चाहिए। मेथड, अब इसे कैसे बनाना है? Wash all the vegetables well. सभी चीज, सभी वेजिटेबल सब्जियों को धो लेना अच्छी तरीके से। Cut the carrots, tomatoes and lemon. गाजर, टमाटर और नींबू को काट लेना है। Mix the peas, carrots and tomatoes together. मटर, गाजर, टमाटर को एक साथ मिला देना है। Squeeze lemon juice on top. ऊपर से लेमन जूस मतलब नींबू को निचोड़ना है। ऐड साल्ट, उसमें नमक डाल दो। मिक्स वेल, सभी चीज़ों को मिला लो। Share your salad with your friend. अब उस सलाद को अपने दोस्तों के साथ साझा करो। Let's write. How do you like to eat this vegetable, raw और कुक? तुम इन सभी नीचे दिए गए सब्जी को पका कर खाना पसंद करते हो या कच्चा खाना पसंद करते हो? से वाई, बताओ क्यों। वेजिटेबल्स, यहाँ पे वेजिटेबल्स दिए हुए हैं। कैरेट, कैरेट को हम लोग रॉ भी खाते हैं, कुक करके खाते हैं। कुक में हम लोग उसका हलवा बना के खाते हैं जो सभी लोगों को पसंद आता है। और रॉ में हम लोग सलाद में उसे डालकर खाते हैं, वो हमारे हेल्थ के लिए अच्छा होता है। Turnip, turnip को हम लोग पका कर खाते हैं। पटैटो, पटैटो को हम लोग पका कर खाते हैं। ऑनियन, ऑनियन को हम लोग कच्चा भी खाते हैं, पका कर भी खाते हैं। कच्चा हम लोग सलाद में डालकर खाते हैं और पकाकर वो सब्जी में डालकर उसे पक पका कर खाते हैं। बीन्स, बीन्स को हम लोग पका कर खाते हैं। Name four vegetables you ate last week. यहाँ पर चार सब्जियों के नाम बताना है जो तुमने पिछले हफ्ते खाया था। राइट their names here, यहाँ पर उनके नाम लिखिए। लेडीज फिंगर भिंडी, पॉइंटेड गार्ड परवल, पंपकिन कद्दू, कॉलीफ्लावर गोभी। कंप्लीट this columns अब इस कॉलम को पूरा करना है। वन मैनी दोस्तों वन मीन्स सिंगुलर और मैनी मीन्स प्लूरल होता है। सिंगुलर से प्लूरल बनाने के लिए कुछ खास नियम हैं। इन नियमों को डिटेल रूप से आपको मैं अगले वीडियो में बताऊँगी। अभी चैप्टर से संबंधित नियम के बारे में चर्चा करूँगी। सामान्यतः सिंगुलर नाउन के अंत में एस लगाकर उनका प्लूरल बनाया जाता है। जैसे यहाँ पर है कैरोट। कैरोट का हो जाएगा कैरोट्स, turnip का turnip, ओनियन का ओनियंस। रूल नंबर टू, जब नाउन के अंत में ओ रहता है और ओ के पहले कोई कॉन्सोनेंट रहता है तो ई एस लगाकर प्लूरल बनाया जाता है। जैसे पटैटो पटैटो के अंत में ओ है, ओ के पहले टी में मतलब कॉन्सोनेंट में टी है, तो पटैटोज का क्या हो जाएगा? पटैटोज, ई एस लग जाएगा। उसी तरह टमाटो भी है, टमाटो के अंत में ओ है, उसके पहले कॉन्सोनेंट में टी है, तो इसका इसमें भी लगेगा ई एस, उसका प्लूरल बनाना है तो। Vocabulary one word in each of the following sets is different from the others. जो नीचे सेट्स दिए गए हैं वो एक दूसरे से एक उसमें अलग भी है। Circle the odd one out. अब उसको जो अलग है उसे सर्कल कर देना है। Set number one, turnip. Turnip means शलजम। पोटैटो, पोटैटो मीन्स आलू। टमाटो, टमाटो मीन्स टमाटर। सनफ्लावर, सनफ्लावर मीन्स सूर्यमुखी। कैरोट, कैरोट मीन्स गाजर। ब्रिंजल, ब्रिंजल मीन्स बैगन। क्लू वेजिटेबल, ये वेजिटेबल का सेट दिया हुआ है। अब इसमें कौन सा ऑड है? तो ये सनफ्लावर ऑड है क्योंकि ये फूल है। Set number two, cow, cow means गाय। हॉर्स, हॉर्स मीन्स घोड़ा। गोट, गोट मीन्स बकरी। फॉक्स, फॉक्स मीन्स लोमड़ी। Kangaroo, kangaroo means kangaroo. Melon, melon एक फल का नाम है, जैसे वाटरमेलन होता है, मक्स मेल, मक्स मेलन होता है। तो ये क्लू किसका है? एनिमल्स का है। तो इसमें कौन सा ऑड होगा? तो इसमें ऑड होगा मेलन, क्योंकि ये एक फल है। इस और बाकी सब एनिमल्स हैं।
Set number three banyan. Banyan एक पेड़ है। नीम नीम भी एक पेड़ का नाम है। पीपल भी एक पेड़ का नाम है। मैंगो जो आम का ट्री होता है ना, वो भी एक ट्री है। स्नेक स्नेक क्या है? एक रेप्टाइल है। एप्पल एप्पल ट्री जो होता है वो भी ट्री है। क्लू क्या चीज का है? ट्री का है। तो इसमें ऑड कौन सा होगा? तो यहाँ पर स्नेक, स्नेक क्योंकि रेप्टाइल है, ये ट्री नहीं है, तो ये ऑड हो जाएगा, इसे सर्कल करेंगे। Set number four, rose, rose means gulab. Lily, lily means Kumudini. Sunflower, sunflower means सूर्यमुखी। लोटस, लोटस मीन्स कमल। कॉलीफ्लावर, कॉलीफ्लावर मीन्स गोभी। क्लू फ्लावर, फ्लावर्स, ये फ्लावर्स का क्लू है। तो इसमें कौन सा वर्ड होगा? तो ये कॉलीफ्लावर होगा, क्योंकि ये सब्जी है, बाकी सब फ्लावर्स है, तो ये ऑड हो जाएगा, ये सर्कल हो जाएगा। Set number five, peacock, peacock means मोर। पैरोट, पैरोट मीन्स तोता। लेजार्ड, लेजार्ड मीन्स छिपकली। क्रो, क्रो मीन्स कौवा। वुड पिकर, वुड पिकर जो पेड़ में छेद बना कर रहता है ना, उसे वुड पिकर कहते हैं। ये भी एक पक्षी है, ठीक है। क्लू, क्लू क्या है? बर्ड्स का है, ये बर्ड्स का सेट है। तो इसमें कौन सा अलग होगा? तो ये इसमें लेजार्ड अलग होगा, क्योंकि ये रेप्टाइल है। से अलाउड, जोर से बोलो। पुल, पुल मीन्स खींचना। कुल, कुल मीन्स ठंडा। कट, कट मीन्स काटना। फुल, फुल मीन्स पूरा। रूट, रूट मीन्स जड़। बट, बट मीन्स लेकिन। पुट, पुट मीन्स रखना। सूट, सूट मीन्स जो पौधे का ऊपरी भाग होता है, जो पतला सा होता है, उसे सूट कहते हैं। सट, सट मीन्स बंद करना। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर एवं सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.